हेलो दोस्तों, welcome to my channel Himanshu creative station में। दोस्तों, स्टेट बैंक ऑफ इंडिया का जो स्पेशलिस्ट ऑफिसर निकला हुआ है उसका बारे में हम लोग आज डिस्कशन करेंगे। जो लोग एलिजिबल है, शायद आप लोग अप्लाई करेंगे तो आप वो जानते ही है सेंट्रल गवर्नमेंट का नौकरी है, state bank of India, state bank of India का जो नौकरी है सेंट्रल गवर्नमेंट का है। आप लोग अप्लाई करेंगे तो उसमें नौकरी करने में बहुत अच्छा है। बैंक का नौकरी तो स्टेट बैंक ऑफ इंडिया का जो नौकरी है बहुत अच्छा है। देखिए कौन सा पोस्ट अप्लाई करेंगे, हम लोग यहाँ पे जाएंगे और ये जो साइट जो खुला हो दोस्तों, मैं खुला हुआ हूँ, स्टेट बैंक ऑफ इंडिया का साइट है, S B I dot co dot in है। आप लोग इसको खोल सकते हैं और खुलने के बाद उसका जो कैरियर पेज में जाएंगे तो देखिए हमें बहुत सारे नौकरी निकला हुआ है। लेकिन हम लोग आज recruitment of specialist cadre officer on regular basis इसका बारे में हम लोग डिस्कशन करेंगे। और यहाँ पे देखिए डाउनलोड एडवर्टाइज दिया हुआ है, एडवर्टाइजमेंट डिटेल, और नीचे लिखा हुआ है अप्लाई ऑनलाइन। और इसी पेज में आप लोग आके ऑनलाइन अप्लाई कर सकते हैं। और मैं एक्चुअली पहले से उसका जो पीडीएफ है डाउनलोड करके रखा हूँ, मैं वहाँ पे जाएंगे और हम लोग डिटेल उसका बारे में डिस्कशन करेंगे। और यहाँ का इसका जो last date applica last date of application है थर्ड मई को लास्ट डेट है इसका, मतलब three five two thousand twenty one से पहले आप लोग अप्लाई करना पड़ेगा ऑनलाइन। और उसका जो एप्लीकेशन फीस भी उसी दिन तक लास्ट डेट है। देखिए यहाँ पे आ, लेकिन दोस्तों मैं ऑलरेडी पहले से डाउनलोड करके रखा हूँ, मैं वहाँ पे जाऊँगा अभी आप लोगों को डिटेल दिखाऊंगा क्या क्या है इसमें। देखिए दोस्तों, मैं actually state bank of India का साइट में जाके उसको पहले से डाउनलोड करके रखा था। और स्टेट बैंक ऑफ इंडिया का ये नौकरी है, सेंट्रल गवर्नमेंट का नौकरी है, बहुत बढ़िया नौकरी है। आप लोग अप्लाई कर सकते हैं, आपका फ्यूचर बना सकते हैं। और इसको online registration of online registration of application and payment of fees from thirteen April two thousand twenty one to third May two thousand twenty one. उसका मतलब है कि third April third April thirteen April two thousand twenty one to third May two thousand twenty one बीच में आप अप्लाई कर सकते हैं और एप्लीकेशन फीस जो दे सकते हैं आप लोग। इसमें जो पॉइंट्स है दोस्तों दिखा लिखा हुआ है, मैं आप लोगों को डिटेल बता दे रहा हूँ, इतना पढ़ने का जरूरत नहीं है क्योंकि ये ऑलरेडी मैं पढ़ चुका हूँ। और आप लोग थोड़ा सुन लीजिए, आप लोग इजी रहेगा और पढ़ने का डिटेल जरूरत है नहीं। देखिए दोस्तों, यहाँ पे फास्ट जो पॉइंट लिखा हुआ है इसमें आप ऑनलाइन अप्लाई कर सकते हैं, ओनली ऑनलाइन। और जो पेमेंट ऑफ फीस है सिर्फ ऑनलाइन में आप दे सकते हैं। आप क्रेडिट कार्ड में दे सकते हैं, नेट बैंकिंग में भी दे सकते हैं, यूपीआई में दे सकते हैं। आज आजकल तो बहुत सारे ऑप्शन रहता है, ऑनलाइन आप पेमेंट कर सकते हैं। और जो एप्लीकेशन सिर्फ ऑनलाइन मोड है। और यहाँ पे जो दिया हुआ है, जो ऑनलाइन जो अप्लाई करेंगे, आपका जो लेटेस्ट रिज्यूम बना के वहाँ पे अपलोड करना है और आईडी प्रूफ देना है। आईडी प्रूफ के लिए जैसे वोटर आईडी हो गया, पैन कार्ड हो गया, ड्राइविंग लाइसेंस को भी आपको अपलोड करना पड़ेगा। एज प्रूफ के लिए आपका जो टेंथ सर्टिफिकेट है उसको स्कैन करके अपलोड करना पड़ेगा। और अब तो एजुकेशनल क्वालिफिकेशन वो सर्टिफिकेट डिटेल सब स्कैन करके आपको अपलोड अपलोड करना पड़ेगा। एक्सपीरियंस सर्टिफिकेट जो भी है आपका डिटेल अपलोड करना पड़ेगा। ये मेन इतना सारा जो पॉइंट लिखा है उसका मेन पॉइंट यही है। और ये सब अप्लाई करने के बाद आप लोगों को तो पता ही है, ऑनलाइन अप्लाई करने के बाद वो स्टेट बैंक ऑफ इंडिया का जो आदमी लोग है रिक्रूटमेंट करने के लिए है वो लोग शॉर्टलिस्ट करेंगे। शॉर्टलिस्ट करने के बाद आप लोग को इंटरव्यू के लिए बुलाएंगे। इंटरव्यू होने के बाद फिर लास्ट और सभी प्रोसेस दोस्तों सिर्फ ऑनलाइन होगा। आपका जो रजिस्टर्ड मेल आईडी आप दिए होंगे ऑनलाइन फॉर्म एप्लीकेशन भरने के टाइम में, उसी में सब कुछ डिटेल आएगा आप लोग का मेल में। कब शॉर्टलिस्ट हो जाएंगे आप अप्लाई करने के बाद कंफर्मेशन भी आएगा वहीं पे, और आप शॉर्टलिस्ट हो जाएंगे तो आपके लिए कॉल लेटर भी आएगा इंटरव्यू के लिए। तो हार्ड कॉपी नो, मतलब इसमें आपको हार्ड कॉपी का कोई इसमें है नहीं। यहाँ पे देखिए लिखा हुआ है लास्ट में सिक्स नंबर पॉइंट में, no hard copy will be sent, मतलब जो आपको कॉल लेटर भेजा जाएगा उसमें कोई हार्ड लेटर हार्ड कॉपी नहीं है, सब ऑनलाइन में किया जाएगा। और दोस्तों हम लोग अभी चलेंगे क्या क्या पोस्ट निकला हुआ है और क्या एज है और क्या सैलरी है। देखिए पोस्ट है निकला हुआ है यहाँ पे अपना एक नंबर में मैनेजर क्रेडिट एनालिसिस्ट, ये मैनेजर थ्री ग्रेड का है। और manager job final succession planning, ये भी मैनेजर थ्री ग्रेड का है। मैनेजर रेमिटेंस, ये भी मैनेजर थ्री ग्रेड का है। और मैनेजर क्रेडिट एनालिसिस दो देख रहे हैं यहाँ पे बीस पोस्ट जनरल का है, इलेवन पोस्ट ओबीसी का है, एसटी का है थ्री पोस्ट। और ईडब्ल्यूएस जो है इकोनॉमिक वीकर सेक्शन है, इसके लिए फोर पोस्ट है, टोटल फोर्टी फाइव पोस्ट है। और out of forty five post one post is reserve for O A और ओ एल। ओ ए और ओ एल जो दोस्तों उसका अब्रिविएशन नीचे दिया हुआ है। ओ एल मतलब आप लोग बोलते वन आर्म फिजिकल हैंडीकेप्ट और ओ एल मतलब वन लेग फिजिकल हैंडीकेप्ट, वो लोग के लिए रिजर्वेशन दिया गया है। और इसका जो आप मैक्सिमम एज थर्टी फाइव है आज ऑन फर्स्ट जनवरी 2021। इसका पोस्टिंग जो एनीवेयर इन इंडिया होगा। और इसका जो पे स्केल है दोस्तों sixty three thousand eight hundred forty two seventy eight thousand two hundred thirty rupees मिलेगा आपको मंथली सैलरी। और manager job family and succession planning, इसमें जनरल का एक पोस्ट है। इसमें टोटली जो एक पोस्ट है only reserve for one leg physical handicap के हैंडीकेप्ट के लिए, उसका मैक्सिमम एज थर्टी टू एज है। और आज ऑन फर्स्ट फरवरी 2021 ये सिर्फ मुंबई में है पोस्टिंग। और इसका सैलरी भी वही है, मतलब sixty three thousand eight hundred forty two seventy eight thousand two hundred thirty rupees. और मैनेजर रेमिटेंस, उसकी मैनेजर ग्रेड थ्री है, ये भी पोस्ट एक है, ये भी तो पेस्ट पोस्ट है for only reserve for one leg फ़िज़िकल हैंडीकैप्ड। इसका मिनिमम एज है ट्वेंटी सेवन होना चाहिए, मैक्सिमम एज थर्टी फाइव होना चाहिए। और उसका जो एज लिमिट है आज ऑन फ़र्स्ट जनवरी 2021 इसका पोस्टिंग भी मुंबई में है। इसका सैलरी भी बहुत अच्छा है, sixty three thousand eight hundred forty two, seventy eight thousand two hundred thirty. उसके बाद फोर्थ में जाएँगे हम लोग डेप्यूटी मैनेजर। तो मैनेजर का हम लोग डिस्कशन कर लिए हैं। Deputy manager marketing financial institution, ये भी मैनेजर ग्रुप टू का है, ये भी वन पोस्ट है और ये भी रिजर्व फॉर मतलब वन लेख फ़िज़िकल हैंडीकैप्ड और मिनिमम एज ट्वेंटी सिक्स है, थर्टी है मैक्सिमम एज है। आज ऑन फ़र्स्ट जनवरी two thousand twenty one इसका पोस्टिंग भी मुंबई में है। इसका सैलरी दोस्तों forty eight thousand one hundred seventy two, sixty nine thousand eight hundred ten rupees है। उसके बाद चलेंगे हम लोग डेप्यूटी मैनेजर चार्टर्ड अकाउंटेंट, इसका भी मैनेजर ग्रेड टू है, जनरल का फाइव पोस्ट है, ओबीसी का वन पोस्ट है और टोटल सिक्स पोस्ट है। मतलब टोटल सिक्स पोस्ट से पोस्ट से one post reserve for one arm physical handicapped और वन लेग फ़िज़िकल हैंडीकैप्ड। इसका मिनिमम एज है ट्वेंटी फाइव और मैक्सिमम एज थर्टी फाइव है। आज ऑन फ़र्स्ट फरवरी two thousand twenty one इसका पोस्टिंग भी मुंबई में है और इसका सैलरी है forty eight thousand one hundred seventy two sixty nine thousand eight hundred ten rupees है। और डेप्यूटी मैनेजर एनी चैनल मतलब नंबर सिक्स है, इसका ये भी मैनेजर ग्रेड टू है, इसका पोस्ट है टोटल दो पोस्ट है जनरल के लिए है और इससे out of two post one post reserve for one arm handicapped और और वन लेग हैंडीकेप्ड है। इसका भी मैक्सिमम एज है थर्टी फाइव एज है। आज ऑन फ़र्स्ट अप्रैल 2021 इसका पोस्टिंग न्यू दिल्ली में है। इसका सैलरी है forty eight thousand one hundred seventy two to sixty nine thousand eight hundred ten rupees. जितना भी पोस्ट निकला हुआ है दोस्तों सभी का सैलरी बहुत बढ़िया है और ज़्यादा एज का भी मांगा नहीं है, लेकिन ये थोड़ा पोस्टिंग सिटी में है तो उसका सैलरी है, उसके हिसाब से सैलरी है, बहुत अच्छा अच्छा सिटी में है पोस्टिंग, आप लोग अप्लाई कर सकते हैं। और यहाँ पे जो ऊपर दिख देखे हम लोग general, OBC, S T, S T, E W S total, O A, O L मतलब one arm physical handicap, O L one leg physical handicap, इसका सो एब्रीविएशन नीचे दिया हुआ आप लोग देख सकते हैं। और और ये जो सैलरी दोस्तों आप देख ले देख रहे हैं ये तो आपका पे स्केल है, लेकिन इसमें आप लोग को officially will be eligible for DA H R A, मतलब आपको जो मतलब कैसा सिटी में आप लोग को पोस्टिंग दे रहा है उसके हिसाब से आप लोग को डीए भी दिया जाएगा, एच आर ए भी दिया जाएगा, सीसीए दिया जाएगा, पीएफ दिया जाएगा, कंट्रीब्यूशन पेंशन फंड है और बहुत सारे फैसिलिटीज है, इसका मेडिकल फैसिलिटीज है। दोस्तों आप लोग तो जानते हैं स्टेट बैंक ऑफ इंडिया का फैसिलिटीज बहुत अच्छा है, वर्किंग कल्चर भी बहुत अच्छा है और मतलब जो पोस्ट है आप नौकरी करेंगे तो आप स्टेट बैंक ऑफ इंडिया में मतलब बैंक में राजा है, आप जानते हैं इंडिया में बढ़िया नौकरी है, आप लोग अप्लाई कर सकते हैं इसमें।
और दोस्तों यहाँ पे बहुत सारे चीज़ दिया हुआ है, मतलब नोट है, candidate belongs to OBC category but coming in creamy layer not entitled to OBC। मतलब ये है कि जैसे ओबीसी का जो क्रीमी लेयर है, मतलब ओबीसी का अंडर में नहीं आएगा, वो जनरल कैटेगरी कंसिडर किया जाएगा। This should be indicate general category. जो क्रीमी लेयर है उसको ओबीसी कैटेगरी में नहीं आएगा वो। ये सब चीज़ डिटेल दिया हुआ है। और ये तो अब ओवरऑल में आप लोगों को दोस्तों बोल दिया है आप लोग एलिजिबल है कि नहीं है, लेकिन अभी हम लोग चलेंगे एक्सपीरियंस में। दोस्तों जैसे फास्ट जो हम लोग देखे थे मैनेजर क्रेडिट एनालिसिस, इसका दोस्तों एजुकेशनल क्वालिफिकेशन मिनिमम होना चाहिए, एमबीए होना चाहिए और पीजीडीबीए होना चाहिए, मतलब एमबीए होना चाहिए, मतलब उसका स्पेशलाइजेशन होना चाहिए, फाइनेंस में होना चाहिए, two year degree course. Candidate having chartered accountant और ये फाइनेंस में अकाउंटिंग क्या होगा तो भी ये लोग अप्लाई कर सकते हैं, एलिजिबल टू अप्लाई। और एक्सपीरियंस होना चाहिए three years post qualification experience, मतलब एमबीए करने के बाद तब जाके अप्लाई कर सकते हैं। और मतलब एक्सपीरियंस आज ऑन फर्स्ट जनवरी 2021। और उसमें जो मैनेजर क्रेडिट एनालिसिस्ट है, स्पेसिफिक स्किल्स, उसमें analysis of balance sheet, appraisal of credit proposal, credit monitoring, ये सब थोड़ा एक्स्ट्रा एक्सपीरियंस होगा तो उनके लिए प्रेफरेंस है, तो देख लीजिएगा थोड़ा आप लोग। और manager job family and successor planning, इसका भी क्वालिफिकेशन दोस्तों वही है, लेकिन वहाँ पे फर्स्ट जनवरी 2021 तक था आज ऑन, इसमें आज ऑन फर्स्ट फरवरी 2021। तो दोस्तों यही हो गया सेकेंड पोस्ट है। और इसका भी experience seven year post, seven year post qualification experience चाहिए। और इसका भी स्पेसिफिक स्किल चाहिए, स्पेशल स्किल चाहिए, इंटरपर्सनल स्किल चाहिए, strong communication and presentation skill चाहिए, वर्किंग नॉलेज इन सेपर स्प्रेडशीट्स, मतलब ये सब बहुत वास्ट एक्सपीरियंस चाहिए ये एस बी आई में अप्लाई करने के लिए। सब पोस्ट जो निकला हुआ है दोस्तों। तो और थ्री नंबर में मैनेजर रेमिटेंस है, इसका qualification B B tech any stream in electronics and communication, computer science, information technology, electronics and instrumentation etc। मतलब बी बी टेक होगा तो इसमें अप्लाई कर सकता है, लेकिन ये जो ब्रांचेस दिया हुआ है इस लोगों को थोड़ा प्रेफरेंस दिया जाएगा। प्लस एमबीए भी होना चाहिए, एमबीए और पीजीडीएम होना चाहिए, और मतलब उसका इक्विवेलेंट डिग्री भी होगा तो होना चाहिए, लेकिन रेगुलर होना चाहिए। Course completed through correspondence part time will not be eligible, मतलब जो लोग एमबीए किए हैं पार्ट टाइम और करस्पॉन्डेंस में वो लोग अप्लाई नहीं कर सकते, वो और वो लोग एलिजिबल है नहीं इसके लिए। इसके लिए भी चार साल का एक्सपीरियंस चाहिए, मतलब आज ऑन फर्स्ट जनवरी 2021। और प्रीफरेंस मतलब दिया जाएगा compliance in IT, legal and operation, banking operation में एक्सपीरियंस होगा तो उन लोगों को प्रेफरेंस दिया जाएगा।
स्पेशल स्किल इसमें है आप लोग marketing strategy, business strategy, की अकाउंट मैनेजमेंट, ये सब चीज़ में एक्सपीरियंस होगा तो आप लोग को ज़्यादा प्रेफरेंस दिया जाएगा। पर वास्ट एक्सपीरियंस चाहिए। और उसके बाद फोर्थ में deputy manager marketing financial institution, उसका भी qualification M B A P G D M होना चाहिए और it's equivalent two year full degree specialisation in marketing में चाहिए। और एक्सपीरियंस इसका भी पोस्ट क्वालिफिकेशन एक्सपीरियंस फोर इयर्स चाहिए आज ऑन फर्स्ट जनवरी 2021। मतलब डोमेन रिलेटेड इनको एक्सपीरियंस चाहिए, मतलब जो marketing manager, deputy manager marketing financial institution में। और preference will be given to candidate having experience marketing of financial institution, coverage products, nostro, vostro, trade products, treasury products, etc में। और स्ट्रांग जो स्किल है दोस्तों, यहाँ पे बहुत सारे चीज दिया हुआ है, आप लोग अप्लाई करेंगे ऑनलाइन तो आप ऑनलाइन जाके तो थोड़ा देख लीजिए। लेकिन मुझे लग रहा है ये जो पहला एजुकेशन क्वालिफिकेशन और एक्सपीरियंस देख लिया हम लोग, उसमें काफ़ी है। और जो deputy manager marketing financial institution, उसका specific skills, strong marketing skill with proficiency in international banking including finance coverage product, ये सब है, data analytics, strong communication, problem solving, business analytical skill, strong knowledge of banking operation, team player having strong interpersonal skill, overview global country specific economic environment, analytical skill to analyze business performance and market trend, proficiency in spreadsheet, SharePoint, presentation skill, ये सब एक्सपीरियंस चाहिए। Deputy manager finance marketing financial institution जो मैनेजर निकला है ये सब एक्सपीरियंस चाहिए उनके लिए। और डेप्यूटी मैनेजर चार्टर्ड अकाउंटेंट, ये जो पोस्ट है दोस्तों इसका क्वालिफिकेशन चाहिए चार्टर्ड अकाउंटेंट है, प्रिफरेबली पास वन, मतलब एक बार में जो क्लियर किया होगा उनको प्रेफरेंस दिया जाएगा। इसके लिए मिनिमम थ्री ईयर एक्सपीरियंस चाहिए फर्स्ट फरवरी 2021 तक। मतलब ये सुपरवाइजर कैपेसिटी ने financial financial institution corporate bank में काम किए होंगे थ्री ईयर्स थे, उनको मतलब वही एक्सपीरियंस काउंट किया जाएगा। और deputy manager any time channel, इसमें एजुकेशनल क्वालिफिकेशन चाहिए BTech in any IT stream only, मतलब electronic communication, computer, electrical, information science ETC. Plus इसमें आप लोग का आईटी रिलेटेड कोई बी और बीटेक किया होगा तो उनको ज़्यादा प्रेफरेंस दिया जाएगा और आईटी स्ट्रीम ओनली। और ये सब इसमें दिया हुआ है। And full time two year M B, मतलब इसमें भी एम बी होना चाहिए, equivalent management training two year का होना चाहिए, तो हम जाके एलिजिबिलिटी होगा as per educational qualification. Experience होना चाहिए चार ईयर का, फोर ईयर का एक्सपीरियंस होना चाहिए आज on first April two thousand two ten in the field of banking, financial and operation of the banking, audit in supervisory executive team member capacity होना चाहिए। ये सब चीज़ था दोस्तों। और इसका जो deputy manager any time channel है, out of the total experience minimum three years should be in managing ATM A A D W S self services kiosk, ये सब चीज़ है। बैंकिंग टर्म्स है, मतलब ये सब एक्सपीरियंस होना चाहिए तब तो जाके अप्लाई कर सकते हैं। ये था दोस्तों टोटल एक्सपीरियंस है, educational qualification, experience, special experience भी चाहिए बहुत सारे पोस्ट के लिए। और ये, ये जो दोस्तों, ए, मुझे लग रहा है तो मतलब पोस्ट का मिलने के बाद क्या रिस्पॉन्सिबिलिटी, ये सब शायद अभी डिस्कस करने का ज़रूरत है नहीं। जो कोई मिल जाएगा उसको क्या रिस्पॉन्स मिलेगा उसके बाद वो देख अप्लाई कर सकते, मतलब वही वो तो काम करना ही है। तो क्या काम करना है, जॉब रिस्पॉन्सिबिलिटी क्या है, नो नीड टू नो। चलिए दोस्तों उसको देखते हैं हम लोग कैसे अप्लाई करना है। उसका जो सिलेक्शन प्रोसीजर क्या है वो थोड़ा देखेंगे। सिलेक्शन प्रोसीजर है दोस्तों, आप ऑनलाइन अप्लाई करने के बाद बैंक वाला शॉर्टलिस्ट करके आप लोग को ऑनलाइन में भेजेंगे कॉल लेटर, कॉल लेटर उसके बाद आप लोग को बुलाया जाएगा इंटरव्यू करने के लिए। नहीं तो ऑनलाइन भी, मतलब ऑनलाइन भी हो सकता है, वीडियो कॉन्फ्रेंस में हो सकता है interview. The decision of the bank to the call the candidate for interview be final, no correspondence will be entered in the register. मतलब आप लोग को मतलब बैंक जो डिसीजन ले लिया वही फाइनल है, मतलब उसमें स्टूडेंट कोई अप्रोच करके चेंजेस नहीं कर सकता है। Merit list for final selection will prepare in descending order, score after interview only. मतलब जो इंटरव्यू होने के बाद आप लोगों को शॉर्टलिस्ट किया जाएगा, उसको और कितना मार्क सिक्योर किए उसका बेसिस में रैंकिंग निकलेगा। इसमें कोई रिटर्न नहीं है, कुछ नहीं है, बस आपका एक्सपीरियंस हिसाब से, क्वालिफिकेशन हिसाब से आप अप्लाई कर दिए हैं। शॉर्टलिस्ट करने के बाद बैंक बुलाएगा आप लोग इंटरव्यू करने के लिए, नहीं तो हो सकता है वीडियो में भी इंटरव्यू हो सकता है। तो इंटरव्यू होने के बाद बैंक जो मार्क देगा उसके हिसाब से आप लोग का रैंकिंग निकलेगा। The subject to candidate scoring minimum qualification mark, in case more than one candidate score common cut off mark, such candidate will be ranked in merit descending order of their age. मतलब इसमें थोड़ा एज जिसका है ज़्यादा, मतलब थोड़ा मतलब दो तीन लड़का होगा उसमें मार्क सेम है लेकिन एज सबका डिफरेंस है, तो थोड़ा एज ज़्यादा है उनको थोड़ा ज़्यादा प्रेफरेंस दिया जाएगा, बैंक का ही पॉलिसी है। Call letter for interview, intimation और call letter for interview will be send by mail और will be uploaded on bank website. मतलब नो हार्ड कॉपी सेंड किया जाएगा, मतलब हार्ड कॉपी आप लोग के पास नहीं आएगा, बैंक का जो वेबसाइट है उसमें भी मिल सकता है और आपको मेल भी किया जाएगा। यही था total call letter selection procedure है और हाउ टू अप्लाई। दोस्तों इसका जो एप्लीकेशन फीस है उसका बारे में थोड़ा मैं टोटल बता देता हूँ आपको। तो जनरल और economic weaker section OBC candidate के लिए सेवन फिफ्टी रुपीज़ और S C S T P W D candidate के लिए मतलब फीस लगेगा नहीं।
आप लोग कैसे payment payment can be made by debit card, credit card, internet banking, आप इसी का थ्रू में आप ऑनलाइन पेमेंट कर सकते हैं। मैं ये पहले भी बोला था आप लोगों को। और कैसे अप्लाई करेंगे, इसमें देखिए यहाँ पे वेबसाइट दिया हुआ है, S B I dot, S B I dot S B I career और W dot S B I dot co dot in slash career में जाके आप लोग अप्लाई कर सकते हैं। ये जाने के बाद दोस्तों वहाँ पे आप ऑनलाइन जो अप्लाई ऑनलाइन करेंगे, यहाँ पे फॉर्म निकलेगा, आप डिटेल वहाँ पे भर के अप्लाई कर सकते हैं। जो ऑनलाइन अप्लाई करेंगे ये सारे चीज़ आपको अपलोड करना पड़ेगा, brief P D F, I D proof, P D F, proof of date of birth, proof of date of birth, ये सब चीज़ यहाँ पे जो दिखा लिखा हुआ है, experience certificate, form 16, recent photograph, signature, ये सब चीज़ आपको मतलब अपलोड करना पड़ेगा स्कैन करके पीडीएफ में। अब फोटोग्राफी टाइप साइज, मतलब आप फोटो जो उसमें ऑनलाइन अप्लाई करेंगे, अपलोड करेंगे, उसका size, passport size, colour picture, file size should be 20 to 50 K B and dimension 200 to 230 mega pixel होना चाहिए। तब जाके आप लोग जो फोटो अपलोड करेंगे वो सॉफ्टवेयर लेगा। Make sure the picture should be colour as taken against light colour, preferably white background. ये फोटो थोड़ा आपका अच्छा होना चाहिए, बैकग्राउंड भी व्हाइट होना चाहिए, मतलब, अ, मतलब जैसे कि एक आदमी को रिकॉग्नाइज कर सकते हैं, पहचान सकते हैं, इस टाइप का फोटो चाहिए। Look straight at the camera with relaxed face. If the picture is taken sunny day, please sure the sunny sun is behind you और you are in shaded area so that you are not squinting और there are no harsh shadows. मतलब
आप और कोई और जगह में फ़ोटो ले लिए, शायद वो पिक्चर क्लैरिटी नहीं आएगा और बैकग्राउंड पीछे हो जाएगा, तो शायद आपका फ़ोटो क्लियर क्लियर नहीं दिखेगा, हो सकता है कि आपको रिजेक्शन भी कर दिया जाएगा। दोस्तों यही था मतलब स्टेट बैंक ऑफ इंडिया का जो नौकरी है, मतलब यही जो टोटल जो इन्फॉर्मेशन मैं आप लोग को बताया, मुझे शायद लग रहा है कि इतना काफ़ी है, तो आप लोग इसमें अप्लाई कर सकते हैं। और दोस्तों डिटेल तो बात हो गया, डिटेल में बता दिया पोस्ट क्या था, एक्सपीरियंस क्या था, एज क्या था, कैसे अप्लाई करेंगे और शॉर्टलिस्ट कैसे जो है, सिलेक्शन प्रोसीजर कैसे हो गया। और दोस्तों इस टाइप का भी बहुत सारे नौकरी का मैं रिलेटेड वीडियो लेकर आऊँगा मेरे चैनल में। और दोस्तों अच्छा लगता है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, लाइक कर दीजिएगा।